हेलो फ्रेंड, बहुत लोगों की रिक्वेस्ट थी, मैं जो हेजिंग के ट्रेड करती हूँ, वो हेजिंग के ट्रेड कैसे होते हैं, क्या होते हैं उसके पीछे लॉजिक, और जो आज के दिन मैंने हेजिंग की पोजीशन करके रखी क्योंकि कल के दिन है बैंक निफ्टी की एक्सपायरी, तो ये हेजिंग का ट्रेड मैंने क्यों किया है, इसके पीछे क्या लॉजिक है और इस ट्रेड में मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ कि मुझे हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट ही होने वाला, एक रुपए का भी लॉस नहीं होने वाला, तो ऐसे कैसे Possible है। तो चलो इस वीडियो में हम लोग इन डिटेल देखने वाले। सबसे पहले हेजिंग क्या होता है। हेजिंग मतलब लाइक इंश्योरेंस हम बोल सकते हैं। मुझे लॉस होने वाला है या मुझे लॉस होने के चांसेस बहुत ज्यादा, इसलिए मैं पहले से इंश्योरेंस लेके रख रही हूँ, मतलब मैं पहले से पोजीशन हेज करके रख रही हूँ कि मुझे लॉस नहीं होना चाहिए, मतलब एक लिमिटेड लॉस होना चाहिए। बट मैंने जो पोजीशन क्रिएट की है इसमें मुझे मिनिमम भी लॉस नहीं होने वाला। इन शॉर्ट क्या, एंड में हम लोग वन फिफ्टी रुपीज तभी भी लेके निकल ही जाएँगे, मतलब एक रुपए भी यहाँ पे हम लोग माइनस में नहीं जाने वाले। तो सबसे पहले ट्रेड क्या है समझ लेते हैं। अभी आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मैंने बैंक निफ्टी के चार लॉट शॉर्ट कर दिए और दो दो लॉट मतलब उसको एडजस्टमेंट करने के लिए मैंने चार चार लॉट उसको बाय भी करके रखे, मतलब टोटल एट लॉट मैंने सेल करके रखे एंड फोर फोर लॉट उसको हेज करके रखे। तो अभी ये पोजीशन के पीछे लॉजिक क्या आपको मैं समझाती हूँ, ठीक है। अभी इस पोजीशन में ऑलरेडी हमें सिक्स हंड्रेड का प्रॉफिट है। तो आप यहाँ पे देखोगे क्यों मैं ऐसा बोल रही हूँ कि मुझे एक रुपए का भी लॉस नहीं आने वाला। आप यहाँ पे देखोगे इसका सबका सम कर, मतलब जो भी मल्टीप्लीकेशन है आंसर है, जैसे कि इसका आंसर क्या आ रहा है three thousand eight four nine rupees इसका आंसर आ रहा है, मतलब उतना हमें पूरा जीरो होता है। ये कल के दिन एक्सपायरी है, market forty seven thousand seven hundred के ऊपर ही रहता है या नीचे रहता है, जो भी एक्स वाई जेड, तो ये पूरा प्रीमियम जीरो हो जाएगा। तो जीरो होने के बाद हमारे कितना कैपिटल यहाँ से माइनस होने वाला, three thousand eight four nine rupees हमारे माइनस होने वाले। और जो हमने आठ लॉट सेल करके रखे उसमें हमें कितना लॉस आने वाला है, उसमें हमें पूरा जीरो होता है, तो इलेवन थाउजेंड हम लोगों का, क्योंकि हमने जीरो किया, मतलब जीरो होने का हमारा मकसद है क्योंकि हमने सेल करके रखा है, मतलब हमारा प्रॉफिट यहाँ पे, यहाँ पे हमारा माइनस है क्योंकि हमने बाय किया, और जीरो होने के बाद three thousand eight four nine हमारा लॉस है। एंड इलेवन थाउजेंड वन हंड्रेड आप इंटू करके देखो उसको या मल्टीप्लाई करके देखो, वो पूरी प्राइस क्या हो रही है इलेवन थाउजेंड हंड्रेड आ रही। उसके बाद फिर से हमने चार लॉट उसको बाय किए ए वाले, तो उसका आंसर कितना आ रहा है, इसका आंसर आ रहा है seven thousand two twenty three, पूरा जीरो होने के बाद। तो आप देखोगे ये, ये हम लोगों का प्रॉफिट है और ये हमारा दोनों भी जीरो होने के बाद लॉस है। दोनों का भी सम करोगे तो इसके अंदर प्लस करो, मतलब ये दोनों का सम करके इसके अंदर माइनस करोगे तो माइनस करने के बाद आंसर कितना आ रहा है, one two seven rupees answer आ रहा है, एट रुपीज आ रहा है। मतलब सब जीरो होने के बाद भी मुझे वन ट्वेंटी एट रुपीज का प्रॉफिट होने वाला है। आप प्लस करके देखो, आपको नहीं समझ में आए पता है मुझे, स्किप मत करना वीडियो, फिर से पीछे जाना और सबका इस मल्टीप्लीकेशन करना। तो एंड में आंसर कितना निकल के आ रहा है, one two seven rupees answer निकल के आया। तो इसको क्या बोलते हैं, पोजीशन प्रॉपर टाइम पे एडजस्ट करना। क्या मार्केट में आई भी नहीं है, मार्केट में वोलेटिलिटी नहीं है, विक्स बढ़ रहा नहीं है, थीटा हमारे फेवर में, सब हमारे फेवर में, तो उस समय राइट टाइम पे हमें पोजीशन हेज करनी पड़ती। और हेज करने के बाद फिर हमारे पास एक एडजस्टमेंट का प्रॉपर कैलकुलेशन आता है जो हमें एंड में प्रॉफिट में लेके जाता है। अभी आप बोलोगे इतना कैलकुलेशन कैसे करना, आप हम सेंसिबल के ऊपर ऑप्स्ट्रा के ऊपर जाके भी चीजें चेक कर सकते हो। अभी ये पोजीशन क्रिएट करने का मेरा खुद का मकसद क्या है, या मैंने क्यों ये पोजीशन क्रिएट की, ऑप्शन हेजिंग की पोजीशन मैंने क्यों क्रिएट की, क्योंकि दो दिन हो गए मार्केट इसी लेवल में। आज का जो डेटा आया एंड में तो मार्केट थोड़ा सा अप जाने वाला है, मतलब मुझे यहाँ पे बड़ा प्रॉफिट नहीं होने वाला, छोटा सा प्रॉफिट होने वाला, बट लॉस फिक्स नहीं होने वाला। कल मैं इसका आधा पार्ट इसी में आ-, आगे कवर करूंगी, क्योंकि ये आज का वीडियो फिर कल का आगे इसके अंदर ही ऐड हो जाएगा। तो आप देखोगे ऊपर जाता है तो भी मुझे प्रॉफिट ही कितना 127, नीचे भी जाता है तभी भी मुझे 120। यहाँ से कल बैंक निफ्टी 5000 पॉइंट भी गैप डाउन ओपन होती है या गैप अप भी ओपन होते तो मुझे 127 रुपीज का प्रॉफिट फिक्स होने वाला है, क्योंकि इसमें सब प्रीमियम जीरो हो जाएगी एंड डबल भी होते। मान लीजिए मार्केट मेरे अगेंस्ट चला जाता है, गैप अप ओपन होता है या गैप डाउन ओपन होता है, तो हमने ऑलरेडी आठ लॉट सेल करके रखे, वो पूरा जीरो हो जाएगा। मार्केट गैप अप होता है तो जीरो नहीं होगा, बट मार्केट गैप अप मतलब मार्केट गैप डाउन होता है तो जीरो नहीं होगा, बट मार्केट गैप अप क्योंकि हमने यहाँ पे पुट शॉर्ट करके रखे, हमने कॉल शॉर्ट नहीं किया। ध्यान से देखिए हमने क्या किया, यहाँ पे कॉल शॉर्ट करके रखे, ओके, तो हमने यहाँ पे कॉल शॉर्ट करके रखे, तो कल के दिन मार्केट या बैंक निफ्टी 5000 पॉइंट से भी गैप अप ओपन होती है तो हमने हमारे सब प्रीमियम जीरो हो जाएंगे, मतलब हमें 127 का प्रॉफिट होने वाला। मार्केट कल के दिन गैप डाउन भी ओपन होता है, 5000 गैप डाउन भी ओपन होता है, मान लीजिए इतना हो तो नहीं सकता बट कंसिडर करके चलते, तभी भी हमें प्रॉफिट कैसे आने वाला है, क्योंकि हमने सिर्फ 8 लॉट शॉर्ट करके रखे, बट उसके साथ हम लोगों ने दोनों भी साइड चार चार, मतलब दोनों भी साइड के हमने चार चार लॉट लेके रखे, तो हमने 8 लॉट बाई भी करके रखे ना। मार्केट गैप डाउन होता है, मतलब कल के दिन मार्केट कितना भी नीचे जाता है तो हमारी सेलिंग वाली पोजीशन हमारे अगेंस्ट चली जाएगी, मतलब जो हमने 47,800 का कॉल शॉर्ट किया वो हमारे पूरे 8 लॉट हमारे अगेंस्ट चले जाएंगे, बट 8 लॉट, लॉट हमने बाय भी करके रखे, मतलब 30 पॉइंट उधर, मतलब 30, अ, क्वांटिटी और 30 क्वांटिटी नीचे, तो टोटल मिला के चार चार लॉट है, दोनों मिला के 8 लॉट और 8 लॉट हमारे पास भी है ना बाइंग साइड, तो कितना भी मार्केट नीचे गिरता है तो हमारे पास बाइंग की भी पोजीशन है, कितना भी ऊपर जाता है तो हमारे पास सेलिंग की पोजीशन है। तो अभी यहाँ पे आप बोलोगे अप भी जाता है डाउन भी जाता है तो आपको तो 127 रुपीज का प्रॉफिट होने वाला है, फिर आप इस मकसद से पोजीशन क्रिएट करेंगे डेफिनेटली।
तो अभी का फिलहाल जो ओपन इंटरेस्ट है वो क्या बोल रहा है, इसके नीचे और इसके नीचे दोनों भी side call writer and put writer अच्छे खासे। मतलब कल के दिन जो मेरा ऑप्शन चेन का नॉलेज है, जो मेरा डेटा वो मुझे क्या बोल रहा है, फिफ्टी परसेंट चांसेस है कि मार्केट इसी एरिया में एक्सपायर होने वाला है। तो मार्केट इसी एरिया में एक्सपायर होता है तो मुझे मैक्स कितना प्रॉफिट हो जाएगा, थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड। यहाँ पे भी मार्केट क्लोज होता है तो मुझे टू थाउजेंड मिलने वाले। तो टू थाउजेंड कमाने के लिए मैंने इसके लिए सिक्सटी थाउजेंड का कैपिटल यूटिलाइज किया है। तो इस सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर टू थाउजेंड बहुत बढ़िया प्रॉफिट है और टेंशन क्या है, इसमें एक रुपए का भी लॉस नहीं। तो ऐसे ऑप्शन सेलिंग से या ऐसे ऑप्शन हेजिंग से पैसे कमाए जाते हैं। आज के दिन आप देखोगे मार्केट में दोनों भी पोजीशन अभी भी मेरे फेवर में, अगेंस्ट तो कुछ भी नहीं चला गया। तो बहुत सारे लोग हैं जो लॉस करके पैसे कमाते हैं, आप खुद देखिए। और एंड में आपको एक चीज चेक भी करनी है, हमारा प्रॉफिट लॉस, आप एनालिस्ट के ऊपर जाइए, ये चीज सबको पता ही होगी। तो आप यहाँ पे देखिए अभी मेरा आज के दिन सिक्स हंड्रेड टोटल प्रॉफिट है। उसके बाद क्या है कि कल के दिन, मतलब ये कल का डेटा दिख रहा है, कल मार्केट इसी पॉइंट पे ओपन होता है तो मुझे वन थाउजेंड का प्रॉफिट दिखेगा स्टार्टिंग में। कल इसी forty seven thousand eight seventy के पास ओपन होता है तो वन थाउजेंड मुझे प्रॉफिट दिखेगा। कल मार्केट कितना भी नीचे या कितना वो भी ऊपर जाता है तो मेरा मैक्स लॉस कुछ भी नहीं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी मुझे प्रॉफिट ही होने वाला है, क्योंकि मैंने कैलकुलेशन करके देखा, आप क्रॉस चेक करना। फिर उसके बाद मार्केट जैसे कि forty seven thousand seven hundred के एंड नाइन हंड्रेड के बीच में एक्सपायर होता है तो हमें इस एरिया में प्रॉफिट होगा। अभी मेरे एक्सपेक्टेशन क्या है, कल मार्केट इस एरिया में ओपन हो जाएगा तो फिर मुझे कितना प्रॉफिट होगा देख लेते हैं। तो मार्केट लगभग इस एरिया में ओपन, मतलब इस एरिया में भी एक्सपायर होता है। अभी का फिलहाल वो डेटा मुझे बता रहा है मुझे फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट हो जाएगा। अभी मैंने प्रॉपर एडजस्टमेंट नहीं किए, तो हमें मतलब किसी भी डायरेक्शन में मार्केट चला जाए तो इस हेजिंग के पोजीशन में लॉस नहीं होगा। और देखते फिर कल प्रॉफिट आता है या लॉस आता है, वेरीफाई PNL भी मिल जाएगा, डोंट वरी। एंड जो भी चीज़ होगी मैं आपके साथ अपडेट करूंगी। तो आप भी ऐसे हेजिंग करके आराम से पैसे कमा सकते। मंथली जिनको भी फाइव टू टू से फाइव परसेंट या टेन परसेंट तक कमाना है ना, उन लोगों के लिए बेस्ट मेथड है। सेकंड, जो लोग वर्किंग है ना उनको टेंशन नहीं, क्योंकि आपको लॉस होने ही नहीं वाला, या लॉस भी होता है तो बहुत लिमिटेड है, आपको आपका लॉस भी पता है, आपको आपका प्रॉफिट भी पता है, तो टेंशन वाली चीज नहीं। भले मार्केट गैप अप होता है गैप डाउन, आराम से सो जाओ। ऑप्शन बायर रात भर कॉल बाय करके बैठा तो मार्केट गैप अप होना चाहिए, गैप डाउन ओपन होता है तो कितना टेंशन है, ये सोच के सो नहीं पाता। वही पुट बाय करके जब बैठे तो मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो well and good, but market gap up open होता है तो हम लोग वही सोचते हैं कि मार्केट अभी गैप अप ओपन होता है तो मुझे लॉस होगा, उसमें भी हमें खुशी नहीं है। तो एंड में क्या ऐसे करके चलो, आराम से फाइव टू टेन परसेंट कमाओगे भी और टेंशन फ्री लाइफ भी। और five to ten percent monthly बहुत इनफ अमाउंट है या बहुत इनफ इनकम है। आप सेटिस्फाई पर्सन है, आप पैसिव इनकम चाहते हो तो आपके लिए चीज़ बहुत बढ़िया है। तो इसका ऑप्शन हेजिंग का कोर्स मेरे चैनल के ऊपर जल्दी आ जाएगा, या आप मेरी एडवांस प्लस की बात ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको डेफिनेटली सब चीज़ें सीखने के लिए मिलेगी। एडवांस प्लस की बैच अभी तो कुछ नहीं है, बट दिसंबर एंडिंग या जनवरी के फर्स्ट वीक में आ जाएगी।
आप ज्वाइन कर सकते हैं यहाँ पे, वहाँ पे आपको डेफिनेटली नॉलेज मिलेगा। तो होप सो मैं क्या बोल रही हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। देखते अभी कल लॉस होता है या प्रॉफिट, जो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी डेफिनेटली।
तो जो भी हम लोगों ने कल का जो वीडियो का आधा पार्ट आपने देखा ही होगा, तो यहाँ पे आप देखोगे अभी जस्ट मार्केट बंद हो चुका है, एक ही मिनट हो चुका है मार्केट बंद होने के बाद मैं वीडियो क्रिएट करी, क्योंकि ऐसा नहीं लगना चाहिए आपने बाद में कोई ट्रेड तो नहीं किया ना। तो ये मेरा टारगेट था। आप देखोगे ऑप्शन हेजिंग में मेरा मेन लीडर कौन था, जो भी मैंने ट्रेड किया इसमें आप देखोगे यहाँ पे मेरा मेन लीडर 47,800 का पुट मेरा मेन लीडर था। ये बाकी दोनों भी पोजीशन मेरे हेज वाले थे। और आप एग्जैक्टली वहां पे देखोगे मेरे लेवल के पास मार्केट कब आया, इस पॉइंट पे आ गया। तो एग्जैक्टली इस पॉइंट पे मार्केट सवा एक बजे या 1:30 के नियर मार्केट इस एरिया में आ चुका था, जहां पे मैंने बात की थी इस बॉक्स के अंदर मार्केट एक्सपायर होता है तो हमें मार्केट में 100% प्रॉफिट होगा। इवन इससे कितना भी बाहर निकल जाता है तो हमें 127 रुपीज का प्रॉफिट आने वाला है। तो आप देखोगे मार्केट में राइट टाइम एंट्री के बाद राइट टाइम एग्जिट कितना मैटर करता है। तो आप यहाँ पे, तो आप इस पॉइंट पे आराम से देखोगे यहाँ पे मार्केट एग्जैक्टली इस एरिया में आ चुका था और उसी समय मैंने मेरी पोजीशन एग्जिस्ट की और फाइनली मुझे यहाँ पे 2000 का प्रॉफिट मिला। तो ये पोजीशन क्रिएट करने के लिए आप लोगों ने कल देखा होगा हमने 55,000 का कैपिटल यूज किया था एंड 55,000 के ऊपर हमने ऑप्शन हेजिंग में कितना 2,000 का प्रॉफिट अर्न कर लिया। एक ही लॉट से किया, मतलब एक ही एडजस्टमेंट की थी, ज्यादा एडजस्टमेंट करते तो उसके मल्टीपल हमें प्रॉफिट हो जाता। तो आप यहाँ पे देखोगे भी इवन मैंने पोजीशन कब सब साथ में एग्जिस्ट की, इवन आप देखोगे मैंने मार्केट प्राइस में सेल की, कहाँ पे भी मैंने लिमिट ऑर्डर नहीं सेट की थी। तो आप आराम से देखोगे हम लोगों ने यहाँ पे ये पोजीशन तुरंत एग्जिस्ट कर दी। कब? एग्जैक्टली मार्केट सवा एक बजे हमारे लेवल के पास आ गया, इस लेवल के पास आ गया, टेस्ट कर गया और एग्जैक्टली उसी समय मैंने पोजीशन निकाल दी। और आप यहाँ पे देखोगे कि उसी टाइम पे हमें 2000, अभी पीसी ज्वेलर सेल करने के बाद जो हमारे इंफॉर्मेशन के लिए बताता है ना हम लोग, हम लोगों को, और इतना सेल करने के बाद हम कितने प्रॉफिट में, मतलब वो हमारा प्रॉफिट नहीं होता, मे बी आप लोगों को चीज पता ही होगी। तो उसका 1000 ऐड होके हमें प्रॉफिट दिखा रहा है, तो 3000 प्रॉफिट नहीं, टू ही थाउजेंड प्रॉफिट मिला। तो हमें एग्जैक्टली कितना यहाँ पे इस ऑप्शन हेजिंग के पोजीशन में 2000 का प्रॉफिट हुआ है। तो यहाँ पे मैटर क्या करता है, हमें हमारे एरिया के पास मार्केट आने का वेट करना है। जैसे कि मार्केट मॉर्निंग में गैप ऑफ ओपन होगा इस पॉइंट पे, तो गैप ऑफ ओपन होने के बाद हम 600 ही प्रॉफिट में थे, तो हम वेट कर रहे थे मार्केट में, क्योंकि मैंने बात की है इस दोनों भी एरिया में ना ओपन इंटरेस्ट बहुत ज्यादा हाई था, तो मुझे एक्सपेक्टेशन क्या थी मार्केट इस एरिया तक आ जाएगा, जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी। और यहाँ पे एग्जैक्टली अभी ये सब मैंने अकॉर्डिंग ओपन इंटरेस्ट ही किया था, तो 48,000 के ऊपर कॉल राइटर अच्छे खासे थे, तो मार्केट ऊपर नहीं जाने वाला, इसलिए मैंने पुट शॉर्ट किए थे।
कॉल शॉर्ट क्यों नहीं की? क्योंकि मुझे वहाँ पे बेनिफिट नहीं मिलता। कॉल में मेरा यहाँ पे पोजीशन एडजस्ट करने के बाद ही लॉस ही होता, तो इसलिए इस कंडीशन में मैंने पुट एडजस्ट किए थे क्योंकि मार्केट नीचे आने वाला है और नीचे आने के बाद इसमें से प्रीमियम दोनों सब प्रीमियम जीरो होते तभी भी हम प्रॉफिट में रहने। तो इसमें कंडीशन क्या थी, हमें मार्केट मतलब क्या है, मार्केट में प्रीमियम जीरो नहीं होने चाहिए। जीरो प्रीमियम होते तो हमें बेनिफिट नहीं होगा, हमें इसमें जितने पॉइंट डिके होने वाला है उस चीज का बेनिफिट लेना था। और एग्जैक्टली मार्केट इस एरिया में अगर हम लोगों को प्रॉफिट होगा तो ऐसे करके हम लोगों ने इस ऑप्शन हेजिंग के पोजीशन, पोजीशन से टू थाउजेंड रुपीज अर्निंग कर ली। तो आप फिर से वीडियो देखिए, मैंने कल के वीडियो में मतलब जो इसके साथ में वीडियो कनेक्ट करी मैंने बात की थी, वही लेवल से आप देखोगे इसी एरिया में मार्केट एक्सपायर होता तो ही हमें प्रॉफिट होगा। इससे ten point, ten thousand point नीचे या ऊपर भी जाता है तो हमें लॉस नहीं होने वाला, हमें वन ट्वेंटी सेवन रुपीज का प्रॉफिट आने वाला है। और आप देखोगे मेरे प्रीमियम जीरो नहीं हुए तभी भी हमें प्रॉफिट ही होता है। आपके सामने प्राइस पड़ी हुई है और आपने कल के वीडियो में भी प्राइस देखी होगी ना, दोनों भी मिला के एक साथ ही वीडियो भी, तो जो आपने प्रीवियस स्टार्टिंग में वीडियो देखा उसमें भी आप देखोगे प्राइस कैलकुलेशन करके देखो, नहीं लॉस हो रहा है, वन ट्वेंटी सेवन ही उसका आंसर आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है कैलकुलेशन करके देखो, क्योंकि ये प्रीमियम यहाँ पे क्लोज हो चुके हैं और हमारे बाइंग के प्रीमियम देख लीजिए, आंसर में आपको वन ट्वेंटी सेवन रुपीज ही मिलेगा, तो हमें वन ट्वेंटी सेवन का फिक्स प्रॉफिट आने वाला था। बट ऑप्शन हेजिंग में मैटर क्या करता है, आप कब एंट्री करें और कब एग्जिस्ट करें, मतलब क्या right time entry and right time exit matter करता है। क्योंकि इस समय मैंने पोजीशन क्यों निकाली, आप पाँच मिनट में यहाँ पे देखोगे, जैसे कि मेरा इंस्टा लाइव चल रहा था, मैंने बात भी की थी इंस्टा लाइव में, मार्केट में अभी रैली आने वाली, चलो मैं इंस्टा लाइव एंड करते फिर नेक्स्ट लाइव में मिलते हैं। इसी टाइम पे मैंने इंस्टा लाइव क्यों खत्म किया, क्योंकि यहाँ पे मुझे अच्छी खासी बड़ी कैंडल मिली और यहाँ पे जो ओपन इंटरेस्ट था ना वो स्ट्रांगली बिल्डअप हो गया और यहाँ का ओपन इंटरेस्ट बहुत फास्टली गिर गया था। तो मैंने सिर्फ मेरे नॉर्मल जो पोजीशन है उसके बुकिंग के ऊपर ही फोकस किया, न्यू ट्रेड करने के पीछे फोकस नहीं किया, क्योंकि मैं रेगुलर बुकिंग के ऊपर फोकस करती हूँ। तो आज के दिन मार्केट फॉल होने के बाद लोग परेशान है, मैं परेशान क्यों नहीं, क्योंकि मैं रेगुलर बुकिंग करती हूँ, राइट टाइम एंट्री और राइट टाइम एग्जिट। तो जो लोग मुझे हमेशा बोलते हैं ना आप क्यों ज-, डेली प्रॉफिट बुक करते, होल्ड क्यों नहीं करते, तो राइट टाइम एंट्री और राइट टाइम एग्जिट बहुत ज्यादा मैटर करता है। तो मैं क्विकली गेन कैप्चर करना पसंद करती हूँ, बहुत लंबे समय तक आठ दिन दस दिन होल्ड करना मुझे पसंद नहीं है स्विंग Trading में भी, इसलिए मैं रेगुलर बुकिंग करती हूँ। तो इसलिए मैंने यहाँ पे हेजिंग में भी एग्जैक्टली राइट टाइम पे एंट्री मेरी हटा दी, मतलब मैंने पोजीशन बुक की और फाइनली इस ऑप्शन हेजिंग के पोजीशन में हमें टू थाउजेंड का प्रॉफिट आ गया। तो होप सो ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा, कैसे ऑप्शन हेजिंग होती है, उसमें क्या बेनिफिट होता है, ये सब कुछ चीजें मैंने इस वीडियो में डिस्कस किए। आगे भी हम वीडियो लेके आएँगे, तो वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड आगे लोगों के साथ शेयर करना मत भूलिए।